हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका PLC LEARNING POINT पर। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे DOL स्टार्टर के बारे में। DOL स्टार्टर मतलब direct online starter क्या होता है, ये कैसे काम करता है, DOL स्टार्टर बनाने के लिए किस किस तरह के हमको इलेक्ट्रॉनिक्स इक्विपमेंट यूज़ करने पड़ते हैं और DOL स्टार्टर किस तरह से पावर सर्किट और किस तरह से इसका कंट्रोल सर्किट बनाया जाता है, ये आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं। उसके बाद हम देखेंगे DOL स्टार्टर की एक, यहाँ पर देखिए मैंने एक HMI डिज़ाइन करी हुई है और इस HMI के थ्रू हम DOL स्टार्टर का एक प्रोग्राम बनाएंगे और प्रोग्राम बना के HMI से उस प्रोग्राम को कंट्रोल करने वाले हैं, ठीक है ना। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम चलते हैं बेसिक, अ, DOL स्टार्टर क्या होता है ये समझ लेते हैं। दोस्तों, आप यदि किसी इंडस्ट्री में या किसी इलेक्ट्रॉनिक्स फील्ड में वर्क करते हैं तो आपने इस तरह का एक स्टार्टर ज़रूर देखा होगा। इस स्टार्टर पर दो पुश बटन होते हैं, एक यहाँ पर देखिए ग्रीन पुश बटन होता है और एक होता है रेड पुश बटन, ठीक है ना। जो ग्रीन पुश बटन होता है वो किसी मोटर को ऑन करने के लिए होता है और जो रेड पुश बटन होता है वो मोटर को ऑफ करने के लिए होता है। जनरली जो DOL स्टार्टर होते हैं वो इंडस्ट्री के अलावा घर में भी यूज़ किए जाते हैं। जैसे घर में जो वाटर टैंक होता है उसके पानी को ऊपर चढ़ाने के लिए जो हम मोटर यूज़ करते हैं उसके लिए भी एक स्टार्टर यूज़ किया जाता है। बेसिकली वो स्टार्टर DOL स्टार्टर ही होता है, ठीक है ना। बाहर से ये दिखने में इस तरह का दिखाई देता है, लेकिन जब इसका कवर हम ओपन करेंगे तो इसके अंदर हमको इस तरह से कुछ दिखाई देता है, ठीक है ना। तो ये एक, आ, हमारा कॉन्टेक्टर है और ये है एक ओवरलोड रिले। ओवरलोड रिले मतलब यदि कोई, आ, मोटर जाम हो जाती है उसकी वजह से यदि, आ, मोटर ज़्यादा करंट लेती है तो ओवरलोड रिले ट्रिप हो जाता है, ठीक है ना। तो कॉन्टेक्टर के साथ में इसमें सेफ्टी के तौर पे एक ओवरलोड रिले भी लगाया जाता है और इस ओवरलोड रिले में यहाँ पर देखिए ये एक सेटिंग होती है, मोटर बेसिक कितना करंट ले रही है उस करंट के हिसाब से हम इसको यहाँ पर सेट कर देते हैं। इससे ज़्यादा यदि मोटर करंट लेगी तो फिर ये ओवरलोड रिले ट्रिप हो जाएगा और मोटर को ऑफ कर देगा, उसको सेव कर देगा, उसकी वाइंडिंग फेल नहीं होगी, ठीक है ना। देखिए यहाँ पर एक इसके अंदर ये जो पुश बटन है, ये जो ग्रीन पुश बटन है, इस ग्रीन पुश बटन को जब हम प्रेस करते हैं तो इसके अंदर इस तरह का एक एलिमेंट होता है और रेड पुश बटन के अंदर भी एक एलिमेंट होता है, ठीक है। तो बेसिकली जो स्टार्टर होता है बाहर से तो इस तरह से एक, अ, दिखाई देता है, लेकिन अंदर से इस तरह से होता है, ठीक है ना। कॉन्टेक्टर, ओवरलोड रिले और ये पुश बटन के एलिमेंट होते हैं, ठीक है ना। अब DOL स्टार्टर को बनाने के लिए बेसिकली हमको कॉन्टेक्टर की ज़रूरत होती है, ओवरलोड रिले की ज़रूरत होती है और जब इन दोनों को हम जोड़ देते हैं तो एक मोटर का स्टार्टर इस तरह से बन के तैयार हो जाता है, ठीक है ना। आगे देख लेते हैं।
आगे देखिए मोटर का जो स्टार्टर होता है उसमें बेसिकली दो तरह के सर्किट होते हैं, एक होता है पावर सर्किट और दूसरा होता है कंट्रोल सर्किट, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए ये एक पावर सर्किट दिखाया हुआ है और इधर से आप देखोगे तो ये एक कंट्रोल सर्किट है, ठीक है ना। पावर सर्किट में क्या होता है, यदि थ्री फेस की कोई मोटर है उसमें रेड, येलो एंड ब्लू तीन तरह, तीन कलर के वायर होते हैं और ये जो तीन फेस की सप्लाई होती है ये एमसीबी के इनपुट पर जाती है। एमसीबी को यदि ऑफ करते हैं तो इधर का पूरा सर्किट ऑफ हो जाता है, ठीक है ना। एमसीबी को जब हम ऑन करते हैं तो यहाँ से देखिए सप्लाई एमसीबी के आउटपुट से होते हुए कॉन्टेक्टर के इनपुट पे गई है, ठीक है ना। तो कॉन्टेक्टर के जो ये पावर कॉन्टेक्ट है, पीछे भी जो ये काले कलर के कॉन्टैक्ट है इनको हम पावर कॉन्टैक्ट बोलते हैं और जो ये वाइट कलर के कॉन्टैक्ट है इनको हम बोलते हैं कंट्रोल कॉन्टैक्ट, ठीक है ना। तो सबसे पहले जो है एमसीबी से होते हुए पावर कॉन्टैक्ट पे गई और पावर कॉन्टैक्ट के बाद यहाँ पर देखिए ये जो कॉन्टैक्टर है इसके आउटपुट से जब ये कॉन्टैक्टर ऑन होगा तो आउटपुट से सप्लाई निकलेगी, ओवरलोड से होते हुए फिर यहाँ से यहाँ पर देखिए मोटर को चली जाएगी, ठीक है ना। ओवरलोड को हम कॉन्टैक्टर के पहले भी लगा सकते हैं और कॉन्टैक्टर के बाद में भी लगा सकते हैं, वो हम जैसे भी लगाना चाहें ये सर्किट को ब्रेक कर देगा। अब देखिए यहाँ पर जैसे ही ये ओवरलोड ट्रिप होगा, मतलब ये सप्लाई जो यहाँ से आ रही है इसको आगे सप्लाई को देना बंद कर देगा, तो ये मोटर सेफ हो जाएगी, मोटर की वाइंडिंग फेल नहीं होगी, ठीक है ना। तो ये तो एक हो गया यहाँ से लेके यहाँ तक का पूरा पावर सर्किट। और उसके बाद ये जो इधर का सर्किट है, यहाँ पर देखिए एक छोटी सी एक ये आ, सिंगल पोल की एमसीबी लगी हुई है। ये सिंगल पोल की एमसीबी कंट्रोल सर्किट के लिए होती है। जब एमसीबी ट्रिप करेगी तो, तो फिर ये पावर कॉन्टैक्ट काम नहीं करेंगे, ठीक है। तो इस एमसीबी से होते हुए देखिए यहाँ पर आ, एक पुश बटन को चली गई, एनसी पुश बटन को, मतलब स्टॉप के पुश बटन को, और इसी से देखिए यहाँ पर एनओ पुश बटन मतलब स्टार्ट के पुश बटन को सप्लाई चली गई, ठीक है ना। आगे देख लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए ये पावर सर्किट है और ये है कंट्रोल सर्किट, ये है पावर सर्किट और ये है कंट्रोल सर्किट, ठीक है ना। जो पावर सर्किट है इसमें देखिए L1, L2 और L3 मतलब तीन फेज़ की सप्लाई दी हुई है। जो हम इलेक्ट्रिकल लैंग्वेज में सर्किट डायग्राम बनाते हैं DOL स्टार्टर का, वो इस तरह से बनता है, और जो कंट्रोल सर्किट बनाते हैं वो इस तरह का बनता है। यहाँ पर देखिए ये इस तरह का जो ये सिंबल है ये एक तरह से एम एम सी बी का सिंबल है, और एमसीबी के बाद यहाँ पर कॉन्टेक्टर को सप्लाई गई है। जब कॉन्टेक्टर ऑन होगा तो ये इस तरह से चिपकेगा और यहाँ से सप्लाई ओवरलोड को जाएगी, और जब ओवरलोड भी ऑन रहेगा तो यहाँ से सप्लाई मोटर को चली जाएगी। तो ये इसका हो गया एक पावर सर्किट। और कंट्रोल सर्किट में आप देखोगे तो सिंगल फेज है, फ्यूज़ हम लगा सकते हैं अगर सेफ्टी हमको ज़्यादा चाहिए, अदरवाइज़ हम एमसीबी भी लगा सकते हैं या दोनों भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए ओवरलोड रिले का इन्होंने एनसी यूज़ किया हुआ है, ठीक है। तो ओवरलोड रिले का एनसी हम यूज़ इसलिए करते हैं, जब overload relay normal close condition में रहेगा तब वो आगे सप्लाई देगा, जब वो ओपन हो जाएगा तो फिर वो यहीं से सप्लाई कट ऑफ कर देगा। फिर जब हम इस पुश बटन को दबाते रहेंगे तब भी स्टार्टर ऑन नहीं होगा, ठीक है ना। ये एक स्टॉप पुश बटन है और इसके बाद स्टार्ट पुश बटन है। ये सी वन मतलब ये कॉन्टेक्टर का एक एनो कॉन्टेक्ट है होल्डिंग के लिए, ठीक है ना, लेच कराने के लिए, ठीक है ना। और ये है कॉन्टेक्टर की कॉइल और फिर यहाँ से इसको मिल गया न्यूट्रल, ठीक है ना। और इसी तरह से ये जो यहाँ पर दिखाया हुआ है इसी का ये पावर और कंट्रोल सर्किट दिखाया हुआ है। अब हम चलते हैं प्रोग्रामिंग की तरफ और देख लेते हैं कि प्रोग्रामिंग में DOL स्टार्टर किस तरह से बनाया जाता है और ये काम कैसे करेगा। तो देखिए पिछले प्रोग्राम में हमने लेचिंग और अनलेचिंग के बारे में देखा था और इसमें वाई ज़ीरो ई तक हमने इनपुट और आउटपुट यूज़ किए थे, ठीक है ना। अब वाई ज़ीरो ई के बाद में वाई ज़ीरो एफ आता है, उसके बाद Y zero, Y two zero हो जाता है, ठीक है ना। और एक्स ज़ीरो एफ के बाद में भी एक्स टू ज़ीरो हो जाता है, ठीक है ना। तो अब जो मैंने इसमें इनपुट यूज़ किए हुए हैं वो एक्स टू ज़ीरो के बाद में यूज़ किए हुए हैं, ठीक है ना। जो स्टार्ट का पुश बटन है उसके लिए हमने एक्स टू ज़ीरो यूज़ किया है, स्टॉप के लिए एक्स टू वन, और उसके बाद जो ओवरलोड रिले है उसके लिए एक्स टू टू, और जो हमारी सिंगल पोल एम सी बी है उसके लिए एक्स टू थ्री इनपुट यूज़ किया है, ठीक है ना। और जो आउटपुट कॉन्टेक्टर है वो वाई टू ज़ीरो यूज़ किया हुआ है, ठीक है ना। अब आप यहाँ पर देख सकते हो हमने वाई ज़ीरो ई तक यूज़ किया हुआ था। हम सबसे पहले इसकी डिवाइस कमेंट में जाएंगे और सबसे पहले इसकी जो है कमेंट हम यहाँ पर डिफाइन करेंगे, ठीक है ना। तो हमको लिखना पड़ेगा X two zero, X two zero, एक बार एंटर करता हूँ, ठीक है ना। तो ये यहाँ पे इस तरह से आता है, इसको लिखना है स्टार्ट, स्टार्ट पुश बटन, ठीक है। इसके बाद इसको लिखना है स्टॉप पुश बटन, X two two को लिखना है ओ एल आर मतलब ओवरलोड रिले, इसके बाद लिखना है एम सी बी, ठीक है ना। ये हो गया हमारा इनपुट का मामला। अब हमको लिखना है Y two zero, Y two zero को हम लिखेंगे वाई टू ज़ीरो, इसको हमको लिखना है मोटर या फिर हम लिख सकते हैं कॉन्टेक्टर, ठीक है ना। तो मैं अभी लिखता हूँ कॉन्टेक्टर, ठीक है। एक बार मैं करता हूँ एंटर, ठीक है। तो यहाँ पर हमने डिवाइस कमेंट जो है डिफाइन कर दिए, ठीक है। अब हमको इसका प्रोग्राम बनाना है तो इसको एक, एक बार हमको यहाँ पर जाना है और मॉनिटर राइट मोड पे एक बार क्लिक करना है, ठीक है। तो ऑनलाइन हम इसका प्रोग्राम एडिट कर सकते हैं, ठीक है। अब इसको मैं मिनिमाइज़ कर सकता हूँ। यहाँ पर देखिए आ, सबसे पहले हमें एक स्टार्ट का पुश बटन यूज़ करना है और स्टार्ट के लिए हमको एनओ पुश बटन यूज़ करना है, L D space X two zero, ठीक है। एक बार एंटर करता हूँ, हमने यहाँ पर एक्स टू ज़ीरो यूज़ किया हुआ है, ठीक है। अब इसके बाद स्टॉप का पुश बटन यूज़ करना है, तो ये स्टॉप का जो पुश बटन है ये वायरिंग में हमने एन सी यूज़ किया है, ठीक है ना। आप यहाँ पर देखोगे जो वायरिंग है इसमें ये रेड कलर का पुश बटन है और यहाँ पर भी आप देखोगे तो ये एक एन सी पुश बटन है, ठीक है ना। तो वायरिंग में अगर एन सी यूज़ किया है तो पिछले वीडियो में ही मैंने आपको बताया था कि हमको प्रोग्राम में एन ओ यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर लिखना पड़ेगा एल डी स्पेस सॉरी हाँ L D space X two one, एक बार इसको इंटर करता हूँ, ठीक है ना। हमको सबसे पहले यहाँ पे व्यू में जाना है और इसकी डिवाइस कमेंट हमको देखो कमेंट में जाना है, यहाँ पे इसकी कमेंट हम डिस्प्ले कर सकते हैं, ठीक है। जैसे ही कमेंट पे क्लिक करेंगे तो इस तरह से कमेंट डिस्प्ले हो जाती है, ठीक है। आगे देखना है एक्स टू वन हो गया, इसके बाद एक्स टू टू हमने जो यूज़ किया है वो किया है ओवरलोड रिले। तो ये भी एक एन सी कॉन्टैक्ट रहता है। ओवरलोड रिले का आप यहाँ पर देखोगे तो ओवरलोड रिले भी हम एन सी ही यूज़ करते हैं, ताकि वो जैसे ही यहाँ पर देखो यहाँ से ये कॉन्टैक्ट गया और ऐसे चला गया, ठीक है ना। तो ये एक एन सी कॉन्टैक्ट है, ठीक है ना। तो ओवरलोड रिले भी हमेशा एन सी यूज़ किया जाता है। इसमें लिखना है L D L D space X two two, एक बार इंटर करना है। और एम सी बी भी एन सी ही यूज़ करी जाएगी, क्योंकि एम सी बी जैसे ही ऑन होती है उसके बाद वो ऑफ हो जाएगी, ठीक है। तो हमेशा जब भी ऑन रहेगी तभी सप्लाई देती रहेगी। तो जब हम हार्डवेयर में एन सी यूज़ कर रहे हैं तो प्रोग्राम में हमको एन ओ यूज़ करना पड़ेगा। तो यहाँ लिखना पड़ेगा L D space X two three, ठीक है। एक बार इंटर करता हूँ, फिर लिखना पड़ेगा output out space Y two zero, Y two zero, ठीक है, इंटर करता हूँ। तो इस तरह से एक वाई टू ज़ीरो ऐड हो जाता है। और हमको यहाँ पर इसके बाद नीचे लिखना है और लॉजिक, और लिखा, फिर हमको लिखना है वाई टू ज़ीरो, फिर एक बार करता हूँ इंटर, ठीक है ना। तो ये प्रोग्राम जो ये लेचिंग अनलेचिंग का मैंने बताया था, इसी तरह का एक प्रोग्राम है, लेकिन इसमें जो ये सर्किट है कुछ थोड़े से ज़्यादा ऐड हो गए। अब ये काम कैसे करेगा ऑनलाइन एक बार हम इसको करते हैं, उसके बाद आ, फिर देखते हैं, ठीक है ना। अब दोस्तों मैंने जो इसमें ये दो पुश बटन है, ये दो पुश बटन है, मतलब एक तरह से इसको जब हम प्रेस करेंगे तो ये फिर रिलीज़ करने पे ऑफ हो जाएगा, ठीक है। और ये भी एक पुश बटन है, तो ये दोनों मैंने प्रोग्राम में जो है HMI में मोमेंट्री यूज़ किए हुए हैं, और बाकी जो ये दो हैं ये अल्टरनेट यूज़ किए हुए हैं, ठीक है ना। तो आपको ये ध्यान रखना है कि ये वाला और ये वाला जो है स्टार्ट और स्टॉप का जो पुश बटन है वो मोमेंट्री यूज़ करना है, ठीक है। उसके बाद ओवरलोड रिले जो है उसको अल्टरनेट यूज़ करना है प्रोग्राम को समझने के लिए, ठीक है ना। अब देखिए सबसे पहले यहाँ पर जो ये पुश बटन है स्टॉप का, स्टॉप का पुश बटन क्या करता है कि जैसे ही प्रोग्राम ऑनलाइन होता है, जब हम वायरिंग करेंगे तो इसका जो एनसी पुश बटन दिया हुआ है, मतलब ये Direct PLC को सप्लाई दे देगा, ठीक है ना। Direct दे देगा मतलब ये जो है पुश बटन ऑन हो जाएगा। तो इसको हमको क्या करना पड़ेगा, फिजिकली ऑन करना पड़ेगा। मैं एक बार यहाँ पे गया, मॉडिफाई वैल्यू में जाके ऑन कर सकता हूँ या फिर शिफ्ट प्लस इंटर से भी इसको ऑन कर सकता हूँ, ठीक है। तो ये मैंने अभी पुश बटन को ऑन कर दिया, मतलब होता क्या है कि ये एक एनसी कॉन्टैक्ट होता है, उसकी वजह से ये Direct इसको सप्लाई दे, देता रहता है। हम यहाँ पर एनसी कॉन्टैक्ट यूज़ इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि हमने प्रोग्राम में आ, हमने हार्ड वायरिंग में भी एनसी कॉन्टैक्ट यूज़ किया हुआ है, ठीक है ना। तो जब हार्ड वायरिंग में हम एनसी यूज़ करते हैं ऑफ करने के लिए तो हमको प्रोग्राम में एनओ यूज़ करना पड़ता है, ठीक है ना। और ये भी हमारा एनसी हमने यूज़ किया है, तो शिफ्ट प्लस इंटर से इसको एक बार ऑन करता हूँ और एमसीबी भी एनसी है तो उसको भी मैं शिफ्ट प्लस इंटर से एक बार ऑन कर देता हूँ, ठीक है ना। तो देखिए जितने भी एनसी कॉन्टैक्ट थे, मतलब स्टॉप पुश बटन, एमसीबी और ओवरलोड रिले, ये तीनों एनसी पुश बटन हमने यूज़ करे हैं, मतलब एनसी कॉन्टैक्ट यूज़ करे हैं। इसलिए मैंने यहाँ पर एनसी होने की वजह से जब ये एनसी रहेंगे तो Direct PLC को इनपुट देंगे, और ये उस सिचुएशन के हिसाब से मैंने तीनों इनपुट को फोर्सली ऑन कर दिया है पहले से ही, ठीक है। तो जब हम DOL starter की वायरिंग करेंगे और वायरिंग करने के बाद में जब उसको हम ऑनलाइन करेंगे तो इस तरह से एक ये प्रोग्राम दिखाई देगा, ठीक है ना। अब मैं एक बार स्टार्ट पुश बटन को प्रेस करता हूँ और प्रेस करने के बाद रिलीज़ करता हूँ तो देखिए क्या होता है। ये एक बार प्रेस किया और रिलीज़ कर दिया, ठीक है ना। अब मैं इसको रिलीज़ कर चुका हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑफ है, मतलब ये रिलीज़ हो गया है, ठीक है ना। रिलीज़ हो गया है, लेकिन फिर भी वाई टू ज़ीरो जो है ये लेच हो गया है। लेच होने का मतलब वाई टू ज़ीरो का जो एनओ कॉन्टैक्ट था, ये एनओ कॉन्टैक्ट यहाँ से एनसी बना है और एनसी बनने के बाद ये तीनों एनसी है, इसलिए सप्लाई यहाँ से आगे चली गई है, ठीक है ना। अब जब मैं स्टॉप पुश बटन को एक बार प्रेस करूँगा तो ये देखिए स्टॉप को प्रेस किया इसको, ठीक है ना। इसको जब प्रेस करते हैं तो वाई टू ज़ीरो ऑफ हो जाता है, ठीक है ना। इसके बाद फिर से देखिए अब इसको मैं एक बार ऑन करता हूँ, ठीक है। एक्स टू वन को शिफ्ट प्लस इंटर से ऑन कर सकता हूँ, शिफ्ट प्लस इंटर ऑन किया, ठीक है। एक बार स्टार्ट को प्रेस करता हूँ, देखिए कॉन्टेक्टर ऑन होता है स्टार्ट को रिलीज़ करने के बाद। अब यहाँ पर देखिए यदि कोई एमसीबी ट्रिप होती है या फिर एक्स टू टू मतलब ओवरलोड रिले ट्रिप होता है, ठीक है ना। तो ओवरलोड रिले एक्स टू टू ये वाला है, ठीक है। इसको एक बार मैं ऑन करता हूँ, देखिए ऑन किया तो ये ओवरलोड रिले ऑन हुआ है। जब ये ऑन हुआ है तो इसने क्या किया है, सर्किट को ब्रेक कर दिया। सर्किट को ब्रेक किया, इसलिए क्या हुआ कि मोटर का जो कॉन्टेक्टर है वो ऑफ हो गया है, ठीक है ना। एक बार इसको मैं फिर से रिलीज़ करता हूँ, मतलब एक बार ओवरलोड रिले को रीसेट करता हूँ, मतलब एक्स टू टू जो है इसको फोर्सली ऑन करता हूँ, ठीक है। शिफ्ट प्लस इंटर से ऑन किया और इसी तरह से एक बार फिर से मैं पुश बटन को ऑन करूँगा। पुश बटन को ऑन करने पर देखिए वाई टू ज़ीरो ऑन हो जाता है। और अब हम एक बार एमसीबी को ट्रिप करेंगे तो ये वाली एक्स टू थ्री एम है, इसको यहाँ से एक बार प्रेस करूँगा तो ये आउटपुट ऑफ हो जाएगा, ठीक है ना। एक बार फिर से इसको मेरे को रीसेट करना है तो यहाँ पे जाके एक बार इसको ऑन करना पड़ेगा, ठीक है ना। सो दोस्तों ये था एक छोटा सा program D O L direct online starter के बारे में। इस वीडियो में मेन जो समझने वाली बात थी वो यही थी कि लेचिंग अनलेचिंग कैसे की जाती है और हम जब हार्ड वायरिंग में एनसी कॉन्टैक्ट या एनसी पुश बटन यूज़ करते हैं तो उसको हमको प्रोग्राम में क्या यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएँ, क्योंकि आपके कमेंट करने से हमारा हौसला बढ़ता है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि मेरे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।